तो फेल ये फैबली इस साल के डबलर भी गेम में जैसे आप लोग जान रहे होगे टूके ने बहुत सारे नए-नए मैचेज आड़ कर दी है लेकिन ये जो मैच आज हम लोग करने जा रहे है यही सिर्फ एक लौता ऐसा मैच है जिससे अभी तक किसी भी एक सिंगल सुपरस्टार ने नहीं जीता है बजन सबको दिखी रहा होगे कि ये मैच का नाम है गौंटलेट टर्मॉल मैच या आप बोल सकते हो वन वर्सिस ओल मैच तो आपने से जादतर लोग इस मैच के रूल्स जानते ही होगे लेकिन मैं फिर भी आपको एक बार जल्दी से याद दिला देता हूँ तो कोडी के पास उस टाइम ना फुल हेल्थ रहेगी ना फुल स्टैम्ना बलकि उतना ही रहेगा जितना रे की मैच के बाद उनका हेल्थ और स्टैम्ना बचेगा और फिर समझो कि कोडी ने ओमास को भी उतनी कम हेल्थ और स्टैम्ना के साथ हरा दिया किसी तरह तो उसके बाद tribal chief full health के साथ आए और Cody के पास resilience भी होगी के नहीं होगी पता नहीं तो कुल मिलाएगा बात ही है कि ये one versus all इसलिए अभी तक किसी नहीं जीता है क्योंकि ये लगभग एक तरह से impossible match है तो चलिए देखते है कि क्या अजी real life के undisputed champion इस impossible match को possible करके जीत पाते है या पहली ही eliminate हो जाते है फिलार भी जब तो काँछो गेंप्ले स्टार्ट हो रहे हैं कि हम फटाक से वडियो को लाइक कर लिजे मेरे बाए प्रे को समझ जो किसी तरह कोडी ने हरा दिये इसके बाद ओमास आएंगे दो finisher लेकर और last में Roman ऐसी कोई guarantee नहीं कि last तक कोडी पहुँचेंगी ऐसे कोडी अच्छा खेलते हैं 2K24 में और king भी बने वे बाई 2K24 के तो मुझे लगता है कि last तक तो पहुची जाना चाहिए बहुत अच्छा केल रहे हैं दो दो elbow drop पता नहीं रे मिस्टेरियो क्या कर रेरेसर ultimate underdog signature भी आ गया है कोडी अगर रे के पास सुपर finisher आ गया ना तो ऐसा नहीं हो कि एक सुपर finisher खाओ और match ही कतम हो जाए पर अगर किसी तरह बच भी गए सुपर finisher खाने की बाद तब भी क्या बचेगा match में फिर Omas आगे तुरंत eliminate कर देगा जलो रे ने at least कुछ करना start किया देगो कोडी को जान मुझ कि पर रे को हरा पाएंगी तब न रे क्या किया जा रहे हो दो बार रे गलत कर रहे हो आठी के पेट में मार रहे हो लेकिन देखने में गलत लग रहा है तेसरी बार रे को पता नहीं कितना मसा रहा है ये move पारदे में तेरे नाम referee भी confused होगी है कि ये चल क्या रहा है कोड़ी ने अपना signature का वाया है लेकिन चलो रे के एक ही move से वो बच की निकले रे के पास 619 ए प्लस की दो finisher है सुपर finisher आने ही वाला है रे के पास तीसरी रे फिनिशर की तैयारी कर रहे है पर रे देखो मैं वान करना चाहूँगा कि ऐसा नहीं हो कि तैयार ही करते रह जा और मैच ही निकल जाए हाथ से एक signature दो finisher तीसरा भी आने वाला है लगाने स्टार्ट करो न रे हेड यलो कर दिया है कोड़ी का pinfall नहीं करना चाहिए अभी मैं क्या बोल रहा हूँ रे 619 लगा के लेते ही और तीन finisher super finisher हो जाएगा कोड़ी को eliminate करना हसान होगा इसके बाद Omas बस back stage में तयार होगा भाई कि रे in case eliminate हो गए जो कि बहुत हाई chances लग रहा है कि रे मिस्टेरियो eliminate हो जाएंगे हाँ अगर super finisher लेते हैं तो अलग बात है रे देख लो finisher देने का नामी ने ले रे कोड़ी के साथ मिली भागाते कि आप ये ऐसा लग रहा है कि इस match को रे बिक चुके आप कुछ ने रख रहा है रे में देख रहो न पर कोड़ी के पास अब signature आगिया है रे थोड़ा समल कर अगर कोड़ी ने लगा दिया signature न तो रे के पास पता है नहीं resilience है भी के नहीं है पिनपॉल काई कू कर रहो नहीं होगा resilience तक नहीं जाएंगी वाड़ी यलो हेड़ी यलो अभी कहां से रे और रे का हेड़ लाल है ये gauntlet termoy match में न first match बहुत जादा important है बहुत जादा अच्छा उसमें खिलना अपनी resilience बचाना ताकि second match में थोड़ा समाल पाउपने को क्योंकि third match तक तो पहुँचना बहुत बड़ी बात होती है इस match उसे एकी health के साथ दो लोगों को eliminate करना प्लस कि उन दोनों के पास दो दो finisher तो ये बचो वाली बात नहीं है रोमन एक बार third तक पहुँच गए थे लाइफ स्ट्रीम में याद है लेकिन third वाले में कोडी थे और कोडी ने आके eliminate कर दिया था इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि ये वाला match जीतना बहुत मुश्किल है हाँ 8GB का जब से update है तब से ये वाला match नहीं किया है रोमन के साथ कि मेरे को अभी भी लगता है कि ये वाला match ऐसे three on one जीतना one versus all बहुत जारा मुश्किल है और पता नहीं पूरा साल खतम हो जाएगा तो जीत भी फाय गए कि नहीं क्या कोडी आज ही इस चीज़ को गलत साबित करेंगे पिनफॉल करके देखते ना कोडी हेड लाल था बॉडी अलो थी तमाचा मारने की जरुद थी नहीं रे अच्छा आत्मी है सिगनेचर फिनिशर दोनों आया हो है कोडी खतम खतम रे का आई थिंग के रेजिलेंस गई अगर रेजिलेंस है तो पता नहीं मुझे याद नहीं आ रहा है कोडी के पास सूपर फिनिशर आ गया माक कसा रे की रेजिलेंस बच गई आई थिंग के रेजिलेंस है लेकिन बच गई अगर ये सुपर फिनिशर लगा ना तो सुपर तरीके से रे एलिमेरेट होने वाले बहुती गंदे तरीके से ऐसे एक करसे ना कोडी का फैदा हुआ पता है अगर सुपर फिनिशर रे को अभी दे दे थे तो उमास के सामने क्या करते है ऐसे रे के पास भी सुपर फिनिशर आ गया है दो लोगों के पास इस मैच में सुपर फिनिशर आया कोडी तो नहीं दे पाए आप देखने रे देते है या नहीं तो ये सुपर फिनिशर से ना मुझे एक आइडिया आगिया अगर गॉंटलेट मैच में किसी तरह दो फिनिशर बचा के रखो फिलाल कोडी का ना ना न पिन फॉल नहीं होगा एक सिक्निचर तो लगा है न अच्छा किया रे सिक्स वन नाइम ने दे पारे ते यही लगा दि लेकिन ये सुपर फिनिशर लगा कि आदमी जीत सकता है ये वन वर्सिस ओल मैच ऐसे वन वर्सिस थ्री से जादा भी हो सकता है पता है ना वन वर्सिस एड भी कर सकता हूँ लेकिन क्या फैदा वन वर्सिस थ्री कोई जीते तब ना आदमी वन वर्सिस फॉर वन वर्सिस फ पाया है अभी तक आज हो सकता है कि कोड़ी इस चीज की शुरुआत करें पिनफॉल भली कोड़ी थोड़ा पिड़ गहें लेकिन इस मैच के बाद थोड़ी सी हेल्थ रिकवर हो जाती है शायद देखते हैं ये मैच खतमों को उसके बाद पंदर चलेगा एक और फिनिशर या जाने सी हेल्थ रिकवर हुई चलेगा चलेगा ओमास आजा बाई देख दो फिनिशर है तिरे पास कोड़ी का 90 प्लस है तुमास थोड़ा सो समझ के अंदर आना ऐसे मैं अभी देख रहा हूँ कि कोडी पस दो दो फिनीश जा रहा है तुमास को देख रहा हूँ एक साल बादी आ जाता इतना लेट से आ है लेकिन आते के साथ लड़का काम कर रहा है फिनीशर कोडी की पास रेजिलेंस मीटर नहीं है पिन फॉल हो सकता है बच गए बच गए बच गए कोडी लेकिन ओमास के अटैक से कैसे बचोगे रिंग काउंट 10 है तो टाइम पास कर सकते हैं ऐसे कोई दिक्कत नहीं है टाइम बिता सकते हो बाहर लेकिन जादा टाइम भी मत बिता आरे हाँ यह यादा है गॉंट्लेट मैच में एक आदा आदमी को आदमी इलिमिनेट कर सकता है उसका काउंट ओट करवा के इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है बहुत बार तो ऐसा रियल डेवलोडी में भी हुआ है क्या कि गॉंट्लेट मैचेज में बहुत लोग जीत गए काउंट ओट एक आदा आदमी का करवा के तो चलेगे कोडी अगर यह काम भी कर लो लेकिन AI इसमें बहुत जादा स्मार्ट है जैसी साथों का सब रिंग के तरफ भाग जाएंगे टैग टीम मैच में भली जोल कर देते हैं लेकिन वन उन वन मैच में यह लुक जल्दी जोल नहीं करते कोडी कपास दो दो फिनिशर तीसरा बस आने ही वाला है ओमास अगर तीसरा आ गया ना तेरी खैर नहीं भाई सिगनेचर भी आही गया कोडी कपास वन मास की गलत तारिफ कर दी भाई कोडी आज को जाद ही मूड में किंग ऐसी थोड़ी है भाई टुके 24 के चलो भाई वन मास की टाटा के लिए अभी नहीं अभी नहीं किया है लेकिन इसके पास रेजिलेंस रही है तो हो सकता है कि इसका भी टाटा भाई भाई गुडबाई हो जाए क्योंकि कोडी पास एक सिगनेचर आ चुका है अभी आया अभी आया किन कोडी ये गलत बाते उमास के साथ जात्ती हो रही है एक और फिनिशर लगा शायद ये ऐलिमनेट ही हो जाएगा हेड लाल कर वाल ये ओमास यार और अब इलिमनेट भी हो जाएगा भाई तू टाटा हो गया यार इसका अब रोमनी आके समालेंगे दो-दो फिनिशर के साथ गया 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 चलो भाई इसका टाटा भाई भाई हो गया है कोडी की रेजिलेंस तक नहीं गई ट्राइबल चीफ लेकिन आठ जिवी का अफडेट भाई ट्राइबल चीफ के जाएगा कोई और होता ना तो शायद कोडी का लग होता पर कोडी अगर धुस्तिक साथ एडाक स्टाट कर दो पेडिग्री कोडी कटर जो हिससा बाज दे बारो शायद कुछ हो सकता है अभी भी रोमन रिवर्स भी नहीं कर रहे है कोडी याद है मैंने स्टाटिंग में एक तरीका बुला था तीन फिनिशर लागे सुपर फिनिशर वो ट्राइ करो तब ट्राइबल चीफ को पिनफॉल हो सकता है जल्दे लिए अभी मत दे था फिनिशर मैं यही सजेस्ट करूँगा अभी देना फायदे बन नहीं था रोमन ने ऐसे बे रिवर्स कर दिया पर वो पीछे वाला क्रोस रोड्स रिवर्स नहीं किया था इसनी क्रोस रोड्स अभी भी है कोडी के पास रेजिलेंस जाएगी पता नहीं लगता नहीं भाई आठ जी भी अपडेट याते न मैं जानी रहता है एक सिकनेचर एक फिनिशर कोडी बहुत अच्छा जा रहे हो अच्छी खासी हेल्थ अपनी बचाई भी है रेजिलेंस भी बची भी है रोमन को बस समलने का मौका मत देना क्योंकि समले रोमन सुपरमैन पंच दो-दो स्पियर तो अगर आप रोमन की भी फैन हो तो आज कोडी की परफॉर्मेंस अच्छी है यह मानना पड़ेगा कोडी परफॉर्मेंस अभी तक बहुत अच्छी है लेकिन जैसा मैं बोल रोमन को सबलने मत देना अगर जीतना है तो क्योंकि दो स्पियर मुझे फ्यूचर में नजर आ रहे है बस एक स्पियर के लिए तयार हो जाओ कोडी की रेजिलेंस तो जानी ही है और लगता है कि मैच अप कतम होने वाला है कोडी कीक आउट रेजिलेंस गई पर अभी भी चांस है अभी भी चांस है कि शायद ये कुछ कर पाए रोमन के पास अभी भी एक सिगनीचर एक फिनिशर और कोडी के हाला तब टाइट है अब इतना मार खा चुके ना क्योंकि स्टार्टिंग से जेल रहे है वही दिक्कत है ना इसलिए तो ये मैच जीतना मुश्किल है मैं क्या बोल रहा था अगर इतना असान होता तो मैं स्टार्टिंग में थोड़ी बोलता है कि impossible ये मैच जीतना ओड़ी लगता है मैच खतम होने वाला है reverse करना अभी भी kick out कर सकते हूं superman पंची है लेकिन बहुत मार खा चुके है तो दिक्कत है ताटा कोड़ी लेकिन बहुत अच्छा केला बहुत अच्छा केला भाई लिगे पताना है कि नॉक ओटान कर दूगा लेकिन जानते हो ना कि ya नॉक ओट दो धारी तलवार है अगर सामने वाला नॉक ओट कर सकता है तो जो बिछारा मेन अकेल है वो भी नॉक ओट हो सकता है तो चलिए जाने इस पहले वीडियो को लाइक करिएगा नहीं तो सब्सक्राइब करिएगा 500 की सब्सक्राइब तो बहुत जादा करीब हैं तो अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करिजएगा मैं मिलता हूं नेक्स वीडियो में टाटा